प्रदेश कॉंग्रिस की ओर से आज किसा नांदोलन के समर्थन में जैपुर के शहीत समारक पर धर्णा दिया जाएगा इस दोरान राजे के कृशी विधेको को राजभवन में दोखने को लेकर भी विरोध जिताया जाएगा ये धर्णा दोपहर बारा बजे से शाम चार बजे तक चलेगा जिसमें मुख्य मंत्री अशोग गहलोत खुद शिर्कत करेगे वहीं PCC चीफ गोविन सिंडो टासरा पूर्वर उपमुख्य मंत्री सचन पाइलेट मंत्री परिशत के सदस से विधायक और कारेकरता भी घर्णे में शामिन होंगे इधर आज शाम साथ बजे CM गहलोत ने कॉंग्रिस और सरकार को समर्थन दे रहे विधायकों की बैठक बुलाई है जिसमें भावी राजनीतिक मुद्दों के साथ प्रिशी कानूनों के खिलाप अभियान की रन्मीती पर चर्चा होगी वही कुछ जानकार इसे विधायकों की नराजगी दूर करने की कवायत भी मान रहे हैं वहीं बैठक के बाद डिनर का आयोजन भी होगा तो किसान अंदोलन के समर्थन में आज कॉंग्रेस बड़ा धरना करने जा रही है शहीद समारक पर दोपहर बारा बज़े से इधरना शुरूर होगा और धरने में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत खुद शिरकत करेंगे वहीं के साथ पूर्व उपमुख्यमंत्री सचिन पाइलिक गोविन सिंग दोकासरा पूर्व उठ्मक्ष्य मंत्री साचन पाइलिट मंत्री परिशत के सदस्य विधायक और कारेकरता भी इधरने में शामिल होगे इधर आज शाम साथ वजे सीएम गेहलोत ने कॉंग्रेस और सरकार को समर्थन दे रहे विधायकों की बैठक बुलाई प्रदेश कॉंग्रेस की ओर से आज किसान आंदोलन के समर्थन में जैपुर के शहीत समारक पर धरना दिया जाएगा इस दौरान गाज्य के सुशी विधेयकों को राजभवन में रोकने को लेकर भी विरोध जताया जाएगा इधर ना दोफेहर बारा बज़े से शाम चार बज़े तक चलेगा जिसमें मुख्य मंत्री अशोग गहलोट भी शिर्कत करेंगे वही PCC चीव गोविन सिंग डोटासरा पूर्व उपकुक मुख्य मंत्री सचिन पाइलिट मंत्री परिशत के सदस्य विधायक और कारेकर्ता भी धरने में शामिल होगी इधर आज शाम साथ बज़े सीएम गहलोट ने कॉंग्रेस और सरकार को समर्थन देरे विधायकों की बैठक बुलाई प्रदेश कॉंग्रेस की ओर से आज किसान अंदोलन के समर्थन में जैपुर के शहीद समारक पर धरना दिया जाएगा